So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं gold ETF में कैसे इन्वेस्टमेंट करें, कहाँ से इन्वेस्टमेंट करें, ETF होता क्या है, इन सब के बारे में मैं आज के इस वीडियो में डिस्कशन करने वाली हूँ। तो जो भी लोग इस वीडियो को, इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे निफ्टी, बैंक निफ्टी के ऊपर डेली एनालिसिस वीडियोस बनाती हूँ। साथ ही साथ आपको इस चैनल के ऊपर एजुकेशन पर्पस के ऊपर भी वीडियोस मिलेंगे, आपको स्टॉक एनालिसिस के ऊपर वीडियोस मिलेंगे। तो ये सारे आपको वीडियोस मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएंगे। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। सो, अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं कैसे हम लोग gold ETF में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कहाँ से कर सकते हैं और बेसिकली ये सब क्या होता है जिन लोगों को नहीं पता है। तो देखिए, gold इंडिया के लिए, पॉपुलेशन के लिए एक इमोशनल कमोडिटी है, चाहे दिवाली हो या फिर अक्षय तृतीया हो, जैसे कि कल अक्षय तृतीया है तो आपको चांस है यहाँ पे अपने पोर्टफोलियो में gold ETF को ऐड करने का। सो अगर दिवाली, अक्षय तृतीया हो या शादी का कोई भी फंक्शन हो, हैप्पी ओकेजन के लिए सबसे पहले हम लोग सोने की दुकान में भीड़ जमा करते हैं। So gold obsessed Indian population के वजह से इंडिया दुनिया में one of the largest gold importer है। सो हम लोग बहुत ज़्यादा gold इंपोर्ट करते हैं। दुनिया का 23% gold इंपोर्ट करता है इंडिया, इंडिया को इंपोर्ट करता है। सो, इसलिए आज मैं gold फंड्स के बारे में बात कर, करने वाली हूँ। सो, आपको ये बताना चाहूँगी कि gold ETF क्या है, ETF के साथ gold ट्रेडिंग का क्या फ़र्क है, इंडिया के कुछ टॉप gold ETFs के बारे में जानने वाले हैं। वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहिए। सो, आप देखिए, अगर आपको gold ETF में इन्वेस्टमेंट करना है, ट्रेडिंग ऐप सजेस्ट करूंगी जिसका नाम है Angel Broking. तो Angel Broking के अंदर आप अपना डीमैट अकाउंट कैसे खोल सकते हैं, इसके बारे में मैंने एक वीडियो आपसे शेयर किया हुआ है, उस वीडियो को जाके देखिएगा। और Angel Broking आपको बहुत सारी सुविधाएं भी प्रोवाइड कर रहा है। फ्री डीमैट अकाउंट के साथ साथ आपको लाइफ टाइम के लिए फ्री इक्विटी डिलीवरी ट्रेड्स मिलते हैं। यहाँ तक कि आपको फर्स्ट ईयर के लिए कोई भी एएमसी चार्ज नहीं देना है। उसके बाद बाद में जो जो चार्ज आपको देना है वो सिर्फ 240 पर ईयर होगा और वो चार्जेस सबसे कम है। सारे जो ब्रोकर्स हैं उनके एएमसी चार्जेस से वो चार्ज बहुत ज़्यादा कम है। साथ ही साथ इनका जो एक्स्ट्रा फीचर है जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा है, आपको डे ट्रेडिंग के लिए, इंट्राडे के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए कौन से स्टॉक्स लेने चाहिए, आपको इंट्राडे के लिए कौन से स्टॉक्स लेने चाहिए, फ्यूचर्स ऑप्शंस के बारे में आपको यहाँ पे वो लोग प्रोवाइड करते हैं कॉल। ये आपको एडवाइजरी में मिल जाएगा अगर आप अपना अकाउंट एंजल के साथ ओपन करते हो तो। तो आपको वो आपके पोर्टफोलियो के हिसाब से कौन से स्टॉक्स ऐड करने चाहिए, साथ ही साथ इंट्राडे के लिए कौन सा बेस्ट स्टॉक रहेगा, कौन सा ऑप्शन बेस्ड रहेगा, इसके बारे में भी जानकारी देते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Angel Broking की लिंक आपको मिल जाएगी, उसके थ्रू आप अपना डीमैट अकाउंट फर्स्ट ओपन करिएगा, उसके बाद में आप gold etf में इन्वेस्टमेंट कर, कर सकते हो। सो, बहुत सारे ब्रोकरेज हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन में सेगमेंट में लिंक दिया हुआ है और ये देश का number one full service broker है Angel Broking. उस पर आप क्लिक करके आप कुछ ही मिनट्स में अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। अगर कुछ भी प्रॉब्लम हुआ तो आपको सामने से कॉल भी करेंगे वो लोग, अगर आपको साइन अप के लिए, साइन इन के लिए कुछ भी डिफिकल्टीज हो रही है तो। तो अगर आप पूछोगे कि एंजल में ही क्यों, तो क्या आप अपना पैसा किसी के भी हाथों में दे देते हैं? नहीं ना। सो, इसलिए सबसे पुराना और सबसे भरोसे वाला ब्रोकर ही मैं आपको सजेस्ट करूंगी। तो एंजल के साथ अकाउंट खोलिएगा। यहाँ पर और भी प्रीमियम फीचर्स हैं, जैसे कि एक साल का अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज फ्री है, जैसे मैंने अभी आपको बताया। उसके बाद में आपको फर्स्ट मंथ के लिए ब्रोकरेज नहीं देना है, उसके बाद में आपको 20 पर ऑर्डर ब्रोकरेज देना है। यहाँ पे स्मार्ट एपीआई के जरिए high frequency trading and algo trading free में है। ये सब इम्पोर्टेंट होता है इस मार्केट के अंदर। अगर आपको प्रॉफिट करना है तो आपको ये सारी चीज़ें इम्पोर्टेंट है और ये सारी चीज़ें आपको एंजल प्रोवाइड कर रहा है। तो इसीलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि एंजल के साथ अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिएगा। सो, अभी देखिए ETF क्या होता है। तो देखिए ETF का मतलब है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स। तो दो कैटेगरीज मैंने यहाँ पे दी है कि हम लोग किस बारे में बात करने वाले हैं। तो देखिए क्या है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स, कैसी ये म्यूचुअल फंड से डिफरेंट है। सो, देखिए ETF एक ऐसा बास्केट है जिसमें आप अलग-अलग तरीके से फंड्स या इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट्स ऐड कर सकते हैं और ये एक्सचेंज में ट्रेड भी होता है और इसमें डेली फ्लक्चुएशंस भी होते हैं। ये म्यूचुअल फंड्स के साथ सबसे बड़ा डिफरेंस है ETF का। सो म्यूचुअल फंड्स को आप दिन में एक बार मार्केट क्लोज होने के बाद सेल या फिर बाय कर सकते हैं। ETF को आप एक्सचेंज में ट्रेड कर सकते हैं, जिसका मतलब है ज़्यादा flexibility, freedom and more earning options.
तो यहाँ पे ETF जो है वो अलग-अलग टाइप के हो सकते हैं। First, bond ETFs might include government bonds, corporate bonds and state and local bonds called municipal bonds. Second जो है वो है industry ETF, track a particular industry such as technology, banking और the oil and gas sector. Third one, commodity ETFs invest in commodities including crude oil और gold. Currency ETFs भी होते हैं। Currency ETFs invest in foreign currency such as the euro और Canadian dollar. Inverse ETFs attempt to earn gains from stock declines by shorting stocks. Shorting is selling a stock expecting a decline in value and repurchasing it at a lower price. तो अभी हम लोग जो बात कर रहे हैं वो है gold ETF. तो gold ETF एक टाइप का कमोडिटी ETF है जो gold में ट्रेड करता है। Gold एज अ कमोडिटी काफी slow moving but secure investment instrument है। 2016 में 26,000 INR पर 10 ग्राम के रेट में ट्रेड होने वाला gold अभी अगर हम लोग देखें तो 49,000 से लेके 50,000 पर 10 ग्राम के लिमिट से ऊपर ट्रेड हो रहा है। यानी 4 सालों में अगर किसी ने gold एज अ कमोडिटी के तरी-, तरीके से भी इन्वेस्ट किया होता तो फिर उसको काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आ चुके होते। लेकिन जो कमोडिटी ट्रेडिंग से दूर भागते हैं उनके लिए बेस्ट इंस्ट्रूमेंट है gold ETF. ये डेली एक्सचेंज में ट्रेड होते हैं। ETF में इन्वेस्ट करना मतलब Physical Gold में इन्वेस्ट करना है नहीं होता है। अलग-अलग फंड्स के एक बास्केट में आने से रिस्क भी कम होता है। सो gold ETF tax rates के बारे में अगर हम लोग जाने तो देखिए, investment holding duration tax gold fund short term less than 3 years depending on the tax bracket of the investor, gold fund long term, so 3 years and more 20% with indexation. या जैसे कि सब जगह पे रिस्क है तो यहाँ पे भी कुछ रिस्क है और बेनिफिट्स है। कोई भी फंड में इन्वेस्टमेंट करने से पहले उसका रिस्क डिटेल्स ज़रूर देख लीजिएगा। gold ETF को हेज या इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट दोनों की तरह उसे यूज कर सकते हैं। Better risk management through diversification. Gold commodity के फ्लक्चुएशन से ETF का रेट ऊपर नीचे जा सकता है और अगर आप ऐसा हुआ तो लॉस मिनिमाइज करने के ऑप्शंस बहुत कम होते हैं। तो आगे मैं आपको कुछ, अ, इम्पोर्टेंट gold ETF company name देती हूँ।
तो बस आज के लिए इस वीडियो के लिए इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूज़फुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। और जिन लोगों ने भी अभी तक चैनल मेंबरशिप ज्वाइन नहीं की है तो जल्दी से कीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चैनल मेंबरशिप की लिंक है, वही अगर सब्सक्राइब बटन के बाजू में देखोगे तो JOIN BUTTON करके दिखेगा, वहाँ से भी आप चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। चैनल मेंबरशिप के अंदर आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलते हैं, आपको एक्स्ट्रा गाइडेंस मिलता है, एक्स्ट्रा आपको एजुकेशन वीडियोस मिलते हैं, एक्स्ट्रा स्ट्रैटेजीज मिलती है, इंपॉर्टेंट लेवल्स मिलते हैं, स्टॉक्स आपको इंपॉर्टेंट मिलते हैं, कौन से आपको पोर्टफोलियो में ऐड करने चाहिए इसके लिए जानकारी मिलती है। साथ ही साथ आपके क्वेरीज का आपको अर्ली रिप्लाई मिलता है। ये सारे बेनिफिट्स चैनल मेंबरशिप के अंदर मिलते हैं, तो इसीलिए चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.